Hemant Soren को Supreme Court से बड़ा झटका लगा है। Supreme Court ने कहा है कि हाई कोर्ट जाइए। Supreme Court अगर हर व्यक्ति की सुनवाई करने लगेगा तो फिर हाई कोर्ट और निचली अदालतें क्या करेंगे। दरअसल हाई कोर्ट में अपील दायर करने के बाद Supreme Court में Hemant Soren के वकील कपिल सिब्बल ने सीधे तौर पर याचिका दायर करके गिरफ्तारी जो ईडी ने की है उस गिरफ्तारी पर रोक की मांग की थी। उन्होंने ईडी के कार्रवाई को चैलेंज किया था, लेकिन इस पूरे मामले पर Hemant Soren को Supreme Court से झटका लगा है। Supreme Court ने कहा है कि हाई कोर्ट संवैधानिक संस्थान है और इस तरीके से हम किसी एक व्यक्ति को अगर Supreme Court में सीधे आने के लिए अलाउ कर देंगे फिर हर कोई निचली अदालतों को छोड़कर सीधे Supreme Court का रुख करेगा, जो सही नहीं है। और इस तरीके से जो संवैधानिक संस्था है उनका कहीं ना कहीं जो है वो नुकसान होगा। यही वजह है कि Supreme Court ने हेमंत को झटका देते हुए कहा है कि आप पहले हाई कोर्ट जाएं, आप आपको जो भी शिकायतें हैं या आप जो भी कहना चाहते हैं वो आप पहले हाई कोर्ट में कहें, निचली अदालतों में कहें। ईडी ने झारखंड के मुख्यमंत्री रहते हुए Hemant Soren को उस वक्त पूछताछ के बाद गिरफ्तार कर लिया जब वो उनके ऊपर रांची के अंदर जमीन घोटाले मामले में आरोप लगा। सेना की जमीन लिखवाने के मामले में Hemant Soren का नाम आया। उसके बाद ईडी ने जब इसकी जांच शुरू की तो उसमें Hemant Soren दोषी पाए गए। इस बीच Hemant Soren को आठ बार ईडी ने सम्मन भेजा। आठवें सम्मन के बाद Hemant Soren ने ईडी को पूछताछ के लिए उन्होंने सहमति दी। फिर ईडी के अधिकारियों ने Hemant Soren से पूछताछ सीएम आवास जाकर की है। उसके बाद उन्होंने कहा कि वो फिर पूछताछ के लिए आएंगे। इस बीच Hemant Soren दिल्ली गए, तमाम जो जुगाड़ है वो लगाते रहे लेकिन वो नहीं हुआ। उसके बाद वो वापस आए। इस बीच उनके वापस आने के ठीक पहले ईडी के अधिकारियों ने दिल्ली में धावा बोल दिया। हेमंत वहाँ नहीं मिले। हेमंत रांची लौटे तो नई सरकार के गठन की पूरी कवायद स्क्रिप्ट उन्होंने लिख डाली। इस बीच Hemant Soren के आवास पर ईडी के अधिकारी पहुंचे इकतीस जनवरी को और इकतीस जनवरी को ही Hemant Soren को इस्तीफा देना पड़ा था। उसके बाद इकतीस जनवरी को ही Hemant Soren को ईडी ने हिरासत में लिया और इस कार्रवाई के खिलाफ Hemant Soren पहले हाई कोर्ट गए, लेकिन उनके अधिवक्ताओं ने सीधे उनको Supreme Court में इस मामले में जाने को कहा। और Hemant Soren के जो अधिवक्ता थे Supreme Court में कपिल सिब्बल, Supreme Court पहुंचकर उन्होंने Supreme Court में अर्जी लगाई। Supreme Court से आज यानी कि दो फरवरी को सुनवाई के लिए समय निर्धारित किया गया था और आज सुनवाई के बाद Supreme Court से झटका लगा और Supreme Court ने साफ कर दिया है कि कोई भी व्यक्ति सीधे Supreme Court नहीं आएगा जब तक मामला निचली अदालतों में नहीं पहुंचे। आप हाई कोर्ट जाइए और वहां अपनी बातें रखिए। उसके बाद बात नहीं आपको लगता है कि अगर आपको लगता है कि आप जिस तरीके से उम्मीद किए हुए हैं अगर फैसला उस तरीके से नहीं होता है फिर आप Supreme Court का रुख कीजिएगा। फिलहाल Supreme Court ने Hemant Soren को वापस लौटा दिया है झारखंड हाई कोर्ट। अब देखना है कि हेमंत की तरफ से आगे ईडी के खिलाफ क्या कुछ जो है जो Supreme Court में उन्होंने याचिका दायर की थी, अब ईडी के एक्शन के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के झटके के बाद हाई कोर्ट में Hemant Soren और इनके अधिवक्ताओं के द्वारा किस तरीके से याचिका दायर की जाती है। ईडी आज भी Hemant Soren को पूछताछ के लिए एक दिन की हिरासत उनको मिली हुई है, एक दिन के लिए रिमांड मिली थी, उस दिन वो पूछताछ कर रहे थे और आज वो मियाद पूरी हो जाएगी। आज कोर्ट में उनको पेश किया जाएगा। उसके बाद आगे ईडी को कोर्ट की तरफ से क्या कुछ जो है निर्देश मिलते हैं वो देखना दिलचस्प होगा। फिलहाल झारखंड के अंदर आज Hemant Soren के बाद नई सरकार का गठन भी हो रहा है।
पनोरमा ग्रुप, जो सोचता है वो करता है।
ये लो मुंह मीठा करो, आज मैंने अपना जॉब छोड़ दिया, अब हम पूर्णिया वापस जाएंगे।
जॉब छोड़ दिया है मतलब? ये घर कैसे चलेगा, हम करेंगे क्या और माँ बाबूजी क्या बोलेंगे?
इसलिए मैं एक और मिठाई का डब्बा लाया, अपने business के लिए लोन अप्रूव हो गया।
अरे लोन अप्रूव हो गया वो तो ठीक है, लेकिन पूर्णिया में हम रहेंगे कहाँ? अपना घर भी तो नहीं है वहाँ।
इसलिए तो एक और मिठाई का डब्बा अलग से लाया हूं। हमने पूर्णिया में घर ले लिया है, पूर्णिया के ई होम्स पैनोरमा में।
पूर्णिया में पैनोरमा ग्रुप लेकर आए हैं ई होम्स पैनोरमा, बड़ा घर, आलीशान जिंदगी और अत्याधुनिक सुविधाओं के संग।
अरे अरे अब क्यों मुंह मीठा करवा रही हो?
क्योंकि हम घर वापसी जो कर रहे हैं।
घर वापसी की खुशी पूर्णिया में ई होम्स पैनोरमा के संग। E Homes Panorama, luxurious lifestyle redefined.